तो स्वागत आपका हमारे चैनल में आज के वीडियो में हम बात करेंगे एपल टीवी और पारामाउंट के अंडर में बनी एक एपिक क्राइम ड्रामा फिल्म जिसका नाम है दी किलर्स ओफ दी फ्लावर मून तो इस फिल्म को डिरेट करने वाले हैं हॉलिवीड के जाने माने और बहुत ही लिजेंडरी फिल्मेकर्स में से एक मार्टिन स्कॉर्से से और इसका ट्रेलर हमें कुछी दिन पहले देखने के लिए मिला था और जब मैंने इसका ट्रेलर देखा तो मैंने अब तक के जितने भी ट्रेलर्स देखे हैं ये ट्रेलर उन सब में से काफी जादा यूनिक था और अभी से एडिटर की एडिटिंग कहेंगे या मार्टिन स्कॉर्सर से का जादू ये तो हमें फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा और अगर बात करें मार्टिन स्कॉर्सर से की तो इनके फिल्मों के तो क्या ही कहना है इनके फिल्मों में एक नशा होता है जैसे कि हमने The Irish Man, The Wolf of Wall Street और भी कई सारे फिल्मों में हमने देखा हुआ है और मैंने तो इनकी एक भी फिल्म मिस्त नहीं की है अब एक्टर्स की बात करें तो इसमें बहुत ही नामी एक्टर्स हमें देखने के लिए मिलने वाले हैं जैसे लियनाडो डिकेप्रियो, राबर्ट डिनेरो और ये कहानी बैजड होने वाली है डाबिट ग्रेंड के लिखी गई इसी सेम नाम के नॉवल पर जो की पबलिश हुई थी 2017 में तो 2020 और 2021 के बीच में ही इस फिल्म का अनॉस्मेंट कर दिया गया था और इस फिल्म में हमें बहुत ही नामी आक्टर्स दिखने वाले हैं जैसे लियनाडो डिकेप्रियो, राबर्ट डिनेरो, लिली गलैटसन इनके अलावा भी और भूत से काष्ट है जो की हमें फिल्म में दिखने वाले हैं और इस ट्रेलर में एक चीश बहुत ही गुजबम देगी आपको जो कि है इसका BGM इसका BGM की जिमेदारी समाली है रोबी रोबर्ट सन ने जो कि कई सालों से मार्टिन स्कॉर्सेस के साथ ही काम करते आ रहे हैं तो ये सब देख करके एक चीश तो हमें पता चलता है कि मार्टिन स्कॉर्सेसे से अपने ग्रूप को कभी नहीं छोड़ते जो कि ऐसा होना भी चाहिए फिल्म की रिलिज डेट की बात करें तो ये फिल्म रिलिज होने वाली है 6 अक्टूबर को जी नहीं ये हमें किसी थेटर में देखने के लिए नहीं मिलेगा ये हमें एपल टीवी पे देखने के लिए मिल सकता है और काश ही इस फिल्म को हिंदी में डब किया जाएगा आई होप की डब किया जाए एपल वालों के तरफ से जिसके की चांसिस मुझे बहुत ही दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे हैं और इस फिल्म का रन टाइम पूरे 206 मिनट होने वाले हैं मतलब 3 गंटा 26 मिनट और इस पूरे फिल्म को 200 मिलियन के बजट पे बनाया गया है 200 मिलियन को अगर हम इंडियन करंसी के हिसाब से देखें तो यह होते हैं 16,100 करोड जो की पैसे हैं मैं साफ तोर पर इसके फ्रेम में दिखते ही है तो वेट करते हैं इस फिल्म के रिलिज डेट का तो मैं तो काफी वेट कर रहा हूं इस फिल्म को लेकर के आपकी क्या राह है इस फिल्म को लेकर यो मुझे hangout बताईए तो बस आज के वीडियो में इतना ही मिलते किसी दूसरे वीडियो में और जाते जाते इस वीडियो करतीजे लाइक चैनल को किजिए सब्सक्राइब बैल लाइक और प्रेस करें और शेयर किजिए अपने सारी दोस्तों में